हाई स्कूल या पंदरा साल से जाएद उमर के नौजवानों के एक्षेंज प्रोग्राम्स अमरीका और यूरप में दूसरी जंग एजीम के बाद मुक्तलिफ मुलकों और सकाफ़तनों के दर्मियान वैस्तर समझभूच पैदा करने के लिए शुरू किये गए थे अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट के कल्चुरल एन एजुकेशनल डियरो के तहत येस यानी यूथ एक्षेंज इन स्टडी प्रोग्राम्स दो हजार तीन में शुरू किया गया था इसके जरिए वो नौजवान अमरीका आकर यहां के तालीमी एदारों और तर्जे जुरू जिंदकी का मशाहिदा कर सकते हैं जिनकी उमर 15 साल से जाइद हो वो अमरीका आकर ऐसे अमरीकी खानदानों के साथ एक साल तक क्याम करते हैं जिक्के अपने भी उसी उमर के बच्चे हो और जो अपने घर में किसी मुखतलिफ मुल्क के नौजवान एक्सचेंज स्टूडन की मेजबानी करने में खुशी महसूस करें ये तुलबा जिन अमरीकी घरानों के साथ ठैरते हैं उन्हें खुब जाच पड़ताल के बाद मुखतलिफ किया जाता है हम पहले ये यकीन करते हैं कि वो अपने घर में किसी तालिब इल्म की मीजबानी किसी गलत मकसद से नहीं करना चाते स्टूडिन्स उनके घर महफूज रहेंगे वो वाकि किसी घर मुल्की तालिब इल्म की मीजबानी के लिए पुर जोश हैं वो तालिब इल्म को नए माहौल और उसकी अमरीकी स्कूल और टीचर्स के साथ घुलने मिलने के लिए पूरी रहनोमाई फराम करेंगे हम इन बच्चों को उनी अमरीकी स्कूलों में भेचते हैं जो गैर मुल्क से आने वाले बच्चों को भरपूर तालिमी और गैर नसाबी मवाकि मुहिया करने को तैयार है हमने स्टेट डिपार्टमेंट के लिए येस प्रोग्राम के मैनेजर केविन बेकर से पूछा कि गैर मुल्की तलबा को अपने घरों में ठहराने की पेशकश करने वाले अमरीकी वालिदैन को किस किसम की स्क्रीनिंग से गुजारा जाता है इन वालदैन को एक दरख्वास फॉर्म भरके देना होता है जिसमें उन्हें अपने खांदान और घर में रहने वाले अफराद की तादा डिकनी होती है पताना होता है कि जिस एक्सचेंज स्टूडिन्ट की वो मीजबानी करना चाहते हैं वो किस माहौल में रहेगा क्या उसका अलग कमरा होगा ये भी देखा जाता है कि उन अमरीकी वालदैन का कोई मुजरिमाना रेकॉर्ड तो मौजूद नहीं उन्हें अपनी गली महले में रहने वाले एक या दो हमसायों की तहरीरी सिफारिश भी फराम करनी होती है जो गवाही देंगे कि कोई गहर मुल्की स्टूडिंट उनके घर में रहे तो महफूद रहेगा लेकिन इतने कम अमर नौजवानों को अमरीका बुलाने का मकसद क्या इन्हें अमरीकी महौल और मौशरे से मतासर करना है अमरीका आने वाले नौजवानों को ये जानने का मौका मिलता है कि ह Clap ये अमरीका उससे कितना मुक्तलिफ है जैसा वो ख़बरों में देखते हैं तो यहां आकर तुलिबा ये देखते हैं कि अमरीकी तरअसल कैसे लोग होते हैं उन की एकदार कैसी होती हैं अक्सर वो ये जानकर हैरान होते हैं कि अमरीकी भी अपने खांदानों से महबत करते हैं हर साल अमरीका में मुखतलिफ एक्सचेंज प्रोग्रामस पर 27,000 स्टूडन्स आते हैं पाकिस्तान से येस प्रोग्राम के तहट 23,000 के बाद से अब तक 500 से जायद स्टूडन्स अमरीका आ जुके हैं पिछले एक साल से इन तलबा की तादाद बढ़ाकर 100 से जायद कर दी गई है ये एक साथ से जायद तलबा मनतखब किये जाते हैं उन हजारों दर्खास्तों में से जो येस प्रोग्राम को हर साल मौसूल होती है दर्खास देने के बाद येस प्रोग्राम के लिए मनतखब होने का अमल 12 से 14 महीने पर मुश्तम्ल होता है येस नाइन पाकिस्तान ताबिन्दा नेम उर्दू भी वे वाशिंटन येस नाइन पाकिस्तान चिट्राल ताबिन्दा आपकी ये रिपोर्ट देखे होपफुली बहुत से वालतान को तसली हो गई होगी अगर आपका बच्चा अमेरिका आता है तो वो महफूज हाथों में होगा इंशालला लेकिन ये बताईए कि जो पेरेंट्स यहां पे होस्त करते हैं स्टूडन्स को किस मोटिवेशन के तहट किस जजबे के तहट वो हामी भर लेते हैं और बच्चा पालने की अगर को ये समझता है तो गलत समझता है वो एक आम एक ऐसा खुशाल अमरीकी घराना होता है जिनके अपने उस उमर के बच्चे हो और जो के उनको एक नए दोस फराहम कर सकें एक्सचेंज स्टूडन्स को इसके इलावा वालिदेन जो मेजबान होते हैं उनका ये काम होता है कि वो बच्चे को रहनुमाई फराहम करते हैं मकमल तोर पर कि स्कूल में दाखले के लिए क्यों से मजामीन वो लेगा उस सब के बारे में इसके इलावा उनकी जमदारी इसलिए भी बहुत जादा होती है कि अगर एक्सचेंज स्टूडन्ट आया है अमरेका और एक्सप मतलब एक बच्चा पॉलने की तरह ही है विल्कुल विल्कुल तो स्टेट डिपार्टमेंट जो है वो एक बहुत मामूली सा उनको मावज़ा भी अदा करता है लेकिन ये कि जादा तर वालिदें ये काम रजाकाराना तोर पर करते हैं अपने खुशी से करते हैं और अपने एक इधानी नाजवान से जिसस्यान जिससे मिलने के बाद इस पूरी सी्री Thesky's demo का आइडिया डिवेल्ब हुआ था उसके अमरीकी मेसमानay खान्से मिलने के बाद.. और उन से मुलाकात करवाएंगे, उनके वालिदेन से मुलाकात करवाएंगे, उनके हकीकी वालिदेन से मुलाकात करवाएंगे इसके साथ-साथ मैं यहां पर यह भी बता दूँ कि हम जिन लोगों से आपकी मुलाकात करवा रहे हैं अपने नाजरीन से जो students यहाँ पर होकर जा चुके हैं एक साल मकमल करके पाकिस्तान जा चुके हैं पिछले फालों में 500 से जादा students हैं वो हमसे राप्ता करें हमारे Facebook pages के उपर, मेरे Facebook page के उपर और हम कोशिश करेंगे कि अगर वो कोई ऐसा काम करें हैं जिसके बारे में पाकिस्तान को पाकिस्तान में रहने वालों को पता चलना चाहिए तो वो जरूर हम अपनी आइंदा प्रोग्रामिंग के अंदर उन चीज़ों को शामर करेंगे के मकसद जही है कि ना सिर्फ ये दिखाया जाए कि यहां पे जो सूडेंट्स हैं वो कैसी जिन्दी गुजा रहे हैं बलकि उनको ऑपरचुनिटीज अगर पाकिस्तान जाके मिल रहे हैं अपने इलागे के लिए कुछ करने की तो आपने देख लिया आप हमें आपकी भी फीड़बैक का इंतजार है लेकिन अगले हफ़ते आप मिलना मत भूलेगा फ्यूचर लीडर कामरान फारूकी उनके पाकिस्तानी और उनके अमरेकी खांदानों से जब मैं यहां पर आया तो पहले मेरा स्टे था वाशिंटन डीसी में मुझे बताया गिया था कि बाल्टिमोर में इधर आयरीन हरीकेन अगा है तो मैं तो ऐसी बस रात को सो गया मेरे जो होटेल के कमरे के बार स्वेमिंग पोल ता हम इन देखा कि काफी तीज उन में हरका बाल आयूए थी, पानी भी हिल रहा था काफी तेज तो सुझा में अठा था तो बाईर हम वाट वे में अपनी फैंदी के साथ चला गया था तो मैं देखा कि दरख वकर यहां पर गिरे हुए थे बिजली भी नहीं थी यहां पर शुरू में बिजली नहीं थी तो आप तो फोड़ा बहुत लगा था लेकिन फिर बेज़िया आगी थे उसके बाद कभी नहीं गई है